अगर हम और ज़्यादा आधुनिक खेती की तरफ जाते हैं, बहुत अच्छा सब्जियों का उत्पादन लेना चाहते हैं, बहुत अच्छा फलोद्यान का उत्पादन लेना चाहते हैं या फूलों की खेती करना चाहते हैं या फिर संरक्षित खेती यानी कि ग्रीन हाउसेज में, शेड नेट हाउसेज में, लो टनल में, वॉकिंग टनल में, इनमें खेती करना चाहते हैं, तो इन पद्धतियों से और आधुनिक पद्धति है जो कि आज के दिन हमारे काश्तकार, काफ़ी काश्तकार इसकी तरफ इसको अडॉप्ट भी करने लग गए हैं। वो है ड्रिप सिंचाई पद्धति या बूंद बूंद सिंचाई पद्धति। बूंद बूंद सिंचाई पद्धति की सबसे पहली बात तो ये है कि इसमें सिंचाई जल की जो दक्षता है वो नब्बे प्रतिशत से अधिक है। यानी कि आप अपने खेत में अगर पानी दे रहे हैं, सौ लीटर पानी दिया तो नब्बे लीटर या इससे ज़्यादा पानी सीधा पौधों की जड़ों में जाएगा। क्योंकि इसमें बूंद बूंद हर पौधे की जड़ के पास जाता है तो प्रभावी जड़ क्षेत्र है उसमें सीधे से पानी जाता है और जहाँ पर फसलें हैं वहीं पर ड्रिप सिस्टम लगता है। इसलिए जो दूसरा क्षेत्र है, खाली जगह बची हुई है, उसमें पानी नहीं जाने से न तो खरपतवार की बढ़वार होगी, न दूसरी तरह की दिक्कतें होंगी। इसलिए आधुनिकतम और कैश क्रॉप्स अगर अपन लेते हैं, खास करके सब्जियां, फलोद्यान और पुष्प की खेती और प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन, इसमें हमें ड्रिप सिंचाई या बूंद बूंद सिंचाई पर ही जाना चाहिए। बूंद बूंद सिंचाई का जो दूसरा फ़ायदा है, इसके साथ हम पोषक तत्व भी दे सकते हैं। तो सिंचाई के साथ पोषक तत्व देने की जो विधि है इसको हम फर्टिगेशन बोलते हैं। तो पहले हमारे पास पारंपरिक रूप से इस तरह का कोई विकल्प नहीं था कि हम खाद किस रूप में देवें, तो एक निश्चित सा एक आइडिया रहता था कि फास्फोरस और पोटास जो खाद है उसको बुआई से पूर्व दिया, नाइट्रोजन की आधी मात्रा बुआई से पूर्व दी और बची हुई मात्रा खड़ी फसल में छिड़क दी। उससे हमारा जो पोषक तत्व थे उर्वरकों में, उसकी बहुत कम मात्रा पौधों तक पहुंचती थी। अगर बात करें पोटेशिक और फॉस्फेटिक फर्टिलाइजर्स की, तो उसमें सिर्फ दक्षता रहती है 20 प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत इतनी, यानी कि अगले पचहत्तर से अस्सी प्रतिशत पोषक तत्व किसी न किसी रूप में पौधों को उपलब्ध नहीं होते। और नाइट्रोजनस जो फर्टिलाइज़र हैं उनकी दक्षता करीब 40 प्रतिशत या इससे कम ही रहती है खुली रूप में अपन छिड़काव करते हैं तो। लेकिन अगर ड्रिप के माध्यम से हमने पोषक तत्व दिए, इसमें जो पोषक तत्व के उर्वरक हैं वो जल में पूर्णतया घुलनशील हैं, तो घुलनशील उर्वरक अगर साथ में देते हैं तो इनकी दक्षता अस्सी नब्बे प्रतिशत या इससे ज़्यादा रहती है और इसके साथ साथ ये सीधे प्रभावी जड़ क्षेत्र में जाते हैं। तो जब भी अपन ने पोषक तत्व दिए, सीधे पौधों को उसी दिन से मिलना चालू हो जाते हैं। और ख़ास बात यह है कि फसल की हर अवस्था के लिए अलग अलग पोषक तत्वों की ज़रूरत पड़ती है। तो जब जिस अवस्था में जिस पोषक तत्व की ज़रूरत है वो ड्रिप के माध्यम से दिए जा सकते हैं। इसलिए हमें अगर खेती की आधुनिकतम पद्धति अपनानी है तो हमें निश्चित रूप से ड्रिप सिंचाई पद्धति है इसके बारे में जानना भी है, किस तरह से इसका संचालन होता है, किस तरह से इसका रखरखाव होता है और कौन सी फसल में कितनी कितनी देर चलाना चाहिए।